Chocolate Mommy से मैं सीमा धावई आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बुधवार की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आप बुधवार गणेश जी का व्रत करते हैं तो कहानी जरूर सुननी चाहिए, इससे व्रत का पूरा फल मिलता है। कहानी बोलने से पहले हमें बोलना है, सोना की चौकी मोतियों का हार, गणेश जी मेरे जीव का आधार। ये पांच बार बोलना है। उसके बाद कहानी इस प्रकार है। एक राजा के सात रानियां थी। सातों रानियों से एक एक पुत्र था। सातवीं रानी राजा को बहुत पसंद थी, जिस वजह से छह रानियां सातवीं रानी से चिढ़ती थी। राजा हर एक दिन एक रानी को देता था। सातवीं रानी के पास जब जाने का दिन आता तो छहों रानियां राजा को किसी न किसी बहाने रोक लिया करती थी। छहों रानियां अपने पुत्र को भी सातवीं रानी के पुत्र से बोलने नहीं देती थी, परंतु सातवीं रानी बहुत समझदार थी। वह गणेश जी की भक्त थी। हर बुधवार को पूजन करती, व्रत करती और अपने पुत्र को भी बुधवार का व्रत करवाती। हर बुधवार को वह 108 बार ओम गणेशाय नमः की माला जपती थी। सातवीं रानी राजा को राज्य की भलाई के लिए भी राय दिया करती थी। हर समस्या का समाधान सातवीं रानी के पास होता था। जब कोई पड़ोसी राजा आक्रमण कर देता था तो सातवीं रानी राजा के साथ साथ लड़ाई में सेनापति की जगह होती थी। सातवीं रानी का पुत्र अपनी माँ से छह बड़े भाइयों की शिकायत करता, बोलता, बड़े भाई मुझे परेशान करते हैं, मारते पीटते हैं। छह बड़े भाई अपना सारा काम मुझसे करवाते हैं, माँ बताओ मैं क्या करूं। तो सातवीं रानी अपने पुत्र के सिर पर प्यार से हाथ फेरती और बहुत अच्छे से समझाती कि बेटा वो बड़े भाई हैं, उनकी इज्जत किया करो, उनका कहना माना करो, एक दिन सब ठीक हो जाएगा। रक्षाबंधन का दिन नजदीक आया। तब सभी भाइयों ने अपने पिता से पूछा, पिताजी हमारे कोई बहन नहीं है, क्या हमारे कोई बुआ भी नहीं है जो राखी के दिन हमारे हाथों में राखी बांधे, हमारे मस्तक पर तिलक लगाए, हमारा मुंह मीठा करवाए। तब राजा ने कहा, बेटा तुम्हारे एक बुआ है, बहुत दूर के रिश्ते की है, परंतु वो कभी आती जाती नहीं है। वो सात समुंदर पार, सात नदियां पार उसका घर है। तब राजकुमार बोले, पिताजी इस रक्षाबंधन पर हम अपनी बुआ को घर लाएंगे, राखी बंधवाएंगे। राजा ने बहुत समझाया लेकिन राजकुमार नहीं माने। तो सभी राजकुमार सात दिन का सामान लेकर और अपनी माँ और राजा का आशीर्वाद लेकर चल पड़े। छहों भाइयों ने सातवें भाई को रास्ते में बहुत परेशान किया। पूरे रास्ते उसे अपना काम करवाते, अपना सामान उठवाते, पर सातवां पुत्र कुछ नहीं बोलता। सातवें पुत्र का नाम युवराज था। चलते चलते रास्ते में पहला पहाड़ आया। तब छहों भाई पहाड़ पर चढ़ने लगे, पर गिर जाते। जब फिर चढ़ते लेकिन फिर गिर जाते।
छहों भाई ने ऐसा कई बार किया, लेकिन वे असफल रहे। तब सातवां भाई युवराज ने जय हो गजानन जी की नाम का जयकारा लगाया और पहाड़ पर पहली बार में ही चढ़ गया। तब युवराज अपने बड़े भाइयों से बोला कि आप भी गजानन जी का जयकारा लगाओ और चढ़ जाओ। सभी भाइयों ने ऐसा ही किया। इस प्रकार उन्होंने सातों पहाड़ और सातों नदियां गजानन जी का जयकारा लगाकर पार कर लिया। अब सभी भाइयों को अपने छोटे भाई पर तरस आया, उनमें भी प्रेम भाव पैदा हो गया। छहों भाइयों ने अपने छोटे भाई को प्यार व इज्जत देना शुरू कर दिया। इस प्रकार सात दिन बाद वो अपनी बुआ के घर पहुंचे। उनकी बुआ अपने भतीजों को देखकर बहुत खुश हुई, खूब आवभगत की, खूब अच्छा खाना खिलाया। तब सभी राजकुमार बोले, बुआ हम आपको लेने आए हैं। इस प्रकार वे राजकुमार अपनी बुआ को लेकर राजमहल में आ गए। राजा अपनी बहन से मिलकर बहुत खुश हुआ। भाभियों ने भी ननद भाई के पांव छुए और बहुत अच्छे से उनके साथ बर्ताव किया। घर में त्योहार बहुत हर्षोल्लास से मनाया गया। छहों राजकुमारों ने राजा से सातवें राजकुमार युवराज की बड़ाई की और बताया कि अगर युवराज न होता तो हम आधे रास्ते से ही वापस आ जाते, लेकिन गजानन जी का जयकारा लगवाकर इसने हमें सातों पहाड़, नदियां, समुद्र पार करवा दिए। तब राजा ने अपने महल में गजानन जी का बहुत सुंदर मंदिर बनवाया और राज्य में ऐलान करवा दिया कि सभी प्रजा को बुधवार का व्रत करना है, पूजा करनी है। तब से पूरी प्रजा व्रत करने लगी और साथ में राजा अपनी सातों रानियों और पुत्रों के साथ हर बुधवार का व्रत करने लगे। तो हे गणेश जी भगवान, जैसे आप उन सबके ऊपर टूटे वैसे सबके ऊपर टूटना, कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आज मैंने आपको बुधवार की कहानी सुनाई। अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Chocolate Mommy से मैं सीमा धाभाई, धन्यवाद।